आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। एक अनअभिनत पासे को फेंकने पर प्राप्त संख्याओं का प्रसरण ज्ञात कीजिए। तो कैसे करेंगे इस प्रश्न को हल? प्रसरण ज्ञात करना है हमें। सबसे पहले प्रसरण का सूत्र बता देता हूँ मैं आपको। प्रसरण जिसको हम कहते हैं सिग्मा स्क्वायर, इसका सूत्र होता है सिग्मा पी आई एक्स आई, ठीक है, square minus sigma P I X I इस पूरे का होल स्क्वायर। तो इसका मतलब हमें प्रायिकता बंटन बनाना पड़ेगा। अब प्रायिकता बंटन बनाने के लिए पहले हमें x को परिभाषित करना पड़ेगा कि x क्या है। X यहाँ पर यादृच्छिक चर है, पासे को फेंकने पर प्राप्त संख्या, पासे पर प्राप्त संख्या किसको बता रहा है? X को बता रहा है। पासे पर जो भी संख्या आ रही है वो x बता रहा है उसको, ठीक है। अब हम यहाँ पर x के लिए क्या बनाएंगे? प्रायिकता बंटन बनाएंगे। X के लिए प्रायिकता बंटन, ठीक है, x के लिए प्रायिकता बंटन। तो प्रायिकता बंटन कैसे बनाएंगे? अब ध्यान दीजिए, जब हम पासे को फेंकते हैं तो पासे पर क्या-क्या अंक आ सकते हैं। देखिए, पासे पर या तो एक आ सकता है, या दो, या तीन, या चार, या पाँच, या फिर छः, इनमें से कोई एक अंक आ सकता है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर x का मान निकालना चाहूँ, मतलब x का मान लिखना चाहूँ, तो x का मान क्या-क्या आ सकता है? अगर पासे पर एक आया तो x का मान एक हो जाएगा, अगर पासे पर दो आया तो x का मान दो हो जाएगा, अगर पासे पर तीन आया तो x का मान तीन हो जाएगा, अगर पासे पर चार आया तो x का मान चार, अगर पासे पर पाँच आया तो x का मान पाँच, अगर पासे पर छः आ गया तो x का मान छः हो जाएगा। अब देखिए, अब हम एक्स स्क्वायर भी निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पर एक्स स्क्वायर की भी जरूरत पड़ेगी। तो ये तो एक हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, तीन तिया नौ हो जाएगा, चार चौक सोलह, पाँच पंजे पच्चीस और छः छिंग छत्तीस। और यहाँ पर हम लिखेंगे x से जुड़ी हुई प्रायिकता यानी कि पी एक्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि जब एक है, ठीक है, तो अब एक आने के लिए हम मैं अगर यहाँ पर कुल संभावना लिखूं तो पासे को फेंकने पर कुल कितनी संभावना है? छह संभावना है। उसमें से एक आने के लिए अनुकूल संभावना कितनी है? सिर्फ एक है, है ना। और प्रायिकता का क्या सूत्र होता है? प्रायिकता बराबर होता है अनुकूल परिणाम अनुकूल परिणाम, ठीक है, और बटे में कुल परिणाम, बटे में कुल परिणाम, ठीक है। तो एक आने के लिए अनुकूल परिणाम कितने हैं? एक है, और कुल कितने परिणाम हैं? छः, तो एक बटे छः हो जाएगी प्रायिकता। अब इसी तरह से दो आने के लिए भी अनुकूल परिणाम कितना है? सिर्फ एक है, जबकि कुल परिणाम कितने हैं? छः हैं, तो इसलिए दो के लिए एक अनुकूल परिणाम और छः कुल परिणाम। तीन आने के लिए भी अनुकूल परिणाम कितने हैं? एक है और कुल छः परिणाम है। चार आने के लिए भी यही बात है, पाँच आने के लिए भी यही बात है, और छः आने के लिए भी देख लीजिए एक ही अनुकूल परिणाम है, जबकि कुल परिणाम कितने हैं? छः हैं। तो ये इनकी प्रायिकता हो गई। अब हमें तो क्या बताना है? प्रसरण बताना है। तो प्रसरण कैसे निकालेंगे? प्रसरण के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर सिग्मा पी आई एक्स आई निकाल लेते हैं। तो ये कितना हो जाएगा? प्रायिकता और x के मान का गुणनफल करने के बाद हम उसका क्या करेंगे? योग करेंगे, क्योंकि सिग्मा का मतलब क्या होता है? योग। तो ये कितना हो जाएगा? ये यहाँ से हो जाएगा आपका x का मान है एक, तो जब x का मान एक है तो उससे जुड़ी प्रायिकता कितनी है? एक बटा छः है। फिर जब x का मान दो है तो उससे जुड़ी प्रायिकता कितनी है? एक बटा छः है, तो दो गुणा में एक बटा छः। फिर जब तीन है तब भी एक बटा छः है, तो तीन गुणा में एक बटा छः। फिर जब x का मान चार है तब प्रायिकता कितनी है? तब भी एक बटा छः है। फिर जब x का मान पाँच है तब भी प्रायिकता एक बटे छः है। फिर जब x का मान छः है तब भी प्रायिकता एक बटे छः है। तो अगर मैं इन सभी में से एक बटा छः कॉमन ले लूँ तो यहाँ से बचेगा एक, यहाँ से दो, यहाँ से तीन और यहाँ से क्या बचेगा? चार बचेगा, ठीक है, प्लस चार, यहाँ से बचेगा पाँच और यहाँ से बचेगा छः। तो ये कितना हो जाएगा? ये यहाँ से हो जाएगा हमारा एक बटे छः और दो और एक तीन, तीन और तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस, यानी गुणा में इक्कीस आ जाएगा। तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा? अगर इसको मैं तीन से काटूं तो तीन सत्ते इक्कीस और तीन दूनी छः, सात बटे दो आ गया। ये तो हमारा क्या आ गया? सिग्मा पी आई एक्स आई का मान आ गया। अब हम क्या निकालेंगे? अब हम सिग्मा पी आई एक्स आई का वर्ग निकालेंगे। तो देखिए अब हम x, x के वर्ग वाले मान लेंगे। तो जब x का वर्ग एक है तब उससे जुड़ी प्रायिकता कितनी है? एक बटा छः है। तो ये हो जाएगा हमारा एक गुणा में एक बटा छः प्लस, ठीक है। उसके बाद अगला क्या है? जब x का मान, x स्क्वायर का मान चार है तो उससे जुड़ी प्रायिकता एक बटा छः है, तो ये हो जाएगा चार गुणा में एक बटा छः प्लस, ठीक है। फिर जब x स्क्वायर का मान नौ है तो उससे जुड़ी प्रायिकता कितनी है? एक बटा छः, तो नौ गुणा में एक बटा छः, फिर प्लस जब एक्स स्क्वायर का मान सोलह है तो उससे जुड़ी प्रायिकता तब भी कितनी है? एक बटा छः है। तो सोलह गुणा में एक बटा छः। फिर इसी तरह से जब एक्स स्क्वायर का मान पच्चीस तो उससे जुड़ी प्रायिकता एक बटे छः, और जब एक्स स्क्वायर का मान छत्तीस तो उससे जुड़ी प्रायिकता एक बटा छः। ठीक है, अब सभी में से एक बटा छः मैंने कॉमन ले लिया तो एक प्लस चार प्लस नौ प्लस सोलह प्लस पच्चीस प्लस छत्तीस, ये आ गया। तो कितना आ जाएगा ये? ये आ जाएगा हमारा यहाँ से इक्यानवे बटे में छः, ठीक है, ये आ गया। अब हमें तो प्रसरण ज्ञात करना था, तो प्रसरण का मैंने आपको क्या सूत्र बताया? सिग्मा स्क्वायर बोलते हैं हम इसको। इसका सूत्र मैंने बताया आपको सिग्मा पी आई एक्स आई वर्ग minus sigma P I X I इस पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से ये कितना हो जाएगा? ये हमने निकाला है इक्यानवे बटे में छः माइनस ये हमने निकाला था सात बटे दो, तो इसकी जगह पे हम रख देंगे सात बटे दो और इस पूरे का वर्ग। तो ये कितना हो जाएगा? इक्यानवे बटे में छः माइनस सात का वर्ग उनचास, दो का वर्ग चार। तो यहाँ से ये कितना हो जाएगा? छः चार, छः और चार का एलसीएम आ जाएगा बारह, ठीक है। तो छः दूनी बारह यानी कि दो एकम दो और दो निम अट्ठारह, और यहाँ से कितना आएगा? चार तिया बारह यानी तीन की गुणा होगी तो तीन निम सत्ताईस का सात हासिल लगा दो, तीन चौक बारह और दो चौदह यानी एक सौ सैंतालीस। तो ये कितना हो जाएगा? बारह में से सात जाएगा तो पाँच आएगा, ठीक है, और सात में से चार गया तो तीन यानी कि पैंतीस बटे में बारह, ठीक है। ये क्या होगा? ये हमारे प्रसरण का मान होगा सिग्मा स्क्वायर का। तो इस तरह से हल करके बता देंगे, ये हमारा उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।